जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि EPFO में जो एसएसए और स्टेनो की जो वैकेंसी निकाली गई थी दो हज़ार आठ सौ उनसठ, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर एग्ज़ाम वगैरह आप सभी ने ज़रूर दिया होगा, उसका आपका रिजल्ट भी आ चुका होगा, लेकिन आपका स्किल टेस्ट यहाँ पर बचा हुआ था। तो फाइनली दोस्तों स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग यहाँ पर डेट जो है अनाउंसमेंट कर दिया गया है और इसी महीने में यानी कि नवंबर माह में ही आपका स्किल टेस्ट कंडक्ट कराया जा रहा है और एनटीए ने इसके लिए ऑफिशियल जो नोटिस है वो यहाँ पर जारी कर दिए गए, ठीक है। और अगर आपने इस एग्ज़ाम में बैठे हैं, आपका एग्ज़ाम वगैरह निकल चुका है, तो इस वीडियो को ज़रूर देख लेना है। और जिनके भी आपके परिवार में या घर परिवार में कोई भी फ्रेंड सर्कल में जिनका भी एग्ज़ाम निकला हुआ है उन तक इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना है, ठीक है। और दोस्तों आप देख सकते हैं एनटीए के द्वारा यहाँ पर जारी किया गया है नोटिस, और ये जो नोटिस है दोस्तों दो नवंबर दो हज़ार तेईस को ही ये नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है। नोटिस में क्या लिखा गया है सब्जेक्ट में देखेंगे, conduct of stage second skill test of requirement examination of employees provisional fund organisation EPFO 2023, ठीक है। और इसमें देख सकते हैं जो दो टाइप की वैकेंसी जारी किया गया था, एक तो यहाँ पर देख सकते हैं एसएसए, यहाँ पर जो है सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट, और दूसरा जो है स्टेनोग्राफर ग्रुप सी की पोस्ट यहाँ पर जारी किया गया है। और इसके रिगार्डिंग स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग यहाँ पर जो है जो डेट ऑफ एग्जाम है इसको अनाउंसमेंट किया गया है, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हैं अगर हम बात करें कि स्टेनोग्राफर ग्रुप सी जो शॉर्ट हैंड स्किल टेस्ट जो आपका होगा अठारह नवंबर दो हज़ार तेईस को कंडक्ट कराया जा रहा है। इसी प्रकार से जो एसएसए यानी कि सोशल, सोशल सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए जिसमें टाइपिंग टेस्ट होगा ये उन्नीस नवंबर दो हज़ार तेईस को कंडक्ट कराया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों जो आपका जो एडमिट कार्ड है यहाँ पर स्किल टेस्ट के रिगार्डिंग, ये आपको दोस्तों यहाँ पर जो अवेलेबल हो जाएगा वेबसाइट पर यहाँ पर जो है छः नवंबर के बाद, ठीक है। तब आप जो है इसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो अपना जो आपका स्किल टेस्ट है कहाँ पे पड़ा हुआ है, कहाँ पे जाना, वो तमाम तरह की जो एडमिट कार्ड जो जारी होगा उसमें मेंशन होगा, तो वो यहाँ पर छः नवंबर के बाद अवेलेबल हो जाएगा। और जो एडमिट कार्ड है आपका एग्जाम से दो से तीन दिन पहले रिलीज हो जाएगा, ठीक है। तो ये जानकारी यहाँ पर नीचे यहाँ पर बताया हुआ है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।